हेलो इस्टूडेंट्स जै हिंद हिंद की जै मैं जिते इस पाराशर्थ फिजिक्स फेकल्टी मुखरजी नेगर दिल्ली से स्वागत करता हूँ आप सभी का हिंदुस्तान के सबसे बड़े ओनलाइन प्लेट फॉर्म अकेडमी पर बहुत बहुत स्वागत आपका क्या बात बहतरीन और इसी के साथ आप जानते हो यह कोश्चन्स फॉर्मिशन हम लेके आते हैं जिसमें दो से तीन मिनट की वीडियो में आपको बताते हैं कि कोश्चन प्रीवियस येर के जो पूछे गए हैं एंडिय में एर फोर्स के अंदर और साथ साथ में नेवी नेवी और कोश्टगार्ड के लिए इंडियन कोश्टगार्ड एक कोश्चन है बच्चे आपके सामने दा फिनोमीना विच केन वी एक्स्प्लेंड ओनली बाई दा क्वांटम नेचर ओफ लाइट अरे वह घटना जिसे केवल प्रकास की क्वांटम प्रकृति द्वारा ही समझा ज वह कहते हैं कि एक कॉएंटम सिध्धान्त था वेट अगर आपको याद हो त्यशन तो कॉएंटम सिध्धान्त के बारे में उस ट्रॉक थीृरीं से रखने वाला उस पे एगरी होने वाला यहं कहूं उससे समझा जा सकता था किस फिनोमिना को को आ-क फेयर लेक्टिक T बोलते हैं मिटा विद्धुत प्रकासी प्रभाव, reflection मतलब जिसे परावर्तन भी कह देते हैं, परावर्तन और interference का मतलब जिसे हम कहते हैं, व्यती करन, व्यती करन या पोल राइजी संद्रुवन, बताओ इसका correct answer क्या होगा, A, B, C, या D, ऐसा बच्चा जो हमारा lecture ले रहा ह से बहुत आसानी से पता क्योंकि हम उसको किसे के स्वरूप में बताए थे, याद है ना, जी साब, और एक correct answer होगा, photo electric effect, photo electric effect, एक ऐसा है, जो quantum theory पर बेज़ जाए, भिर से पूचता हूं, question मैं question निकाल कर, photo electric effect के बारे में बताने वाले कौन थे, Einstein सहाब, Einstein को किस theory के लिए, नोबल प्राइस से नवाजा गया, photo electric theory, वाह, Einstein किसकी theory से सहमित थे, plants की theory थे, plants की theory का नाम क्या था, quantum theory, इसलिए उसका नाम पड़ा, plants quantum theory, plants quantum theory, जिस पर Einstein सहाब में सहमिती जताई, और अपने photo electric effect, विद्दुत प्रकासिये, प्रभाव को, प्रभावित करके, नोबल प्राइस जीत लिया, क्या तुम याद रखोगे, ये सर, इसी के साथ साथ बच्चे हम आपको बता दें, कि प्राइस बढ़ने वाले हैं, आप कोई भी बैच, जैसे defense मिलेना चाहें, आप ले सकते हैं, JPP 10 live लगा कर, आप बैच जोइन कर सकते हैं, जिससे आपको 10% टेक्स्टर डिसकाउंट मिलीगा, और मिलते हैं अगली कोस्चन में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें, जे हिंद, जे भारत